जय हिंद दोस्तों and welcome to ndasmile. I hope you are doing well. दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं अब बेटरमेंट किस किस को मिलने वाला है। तो दोस्तों जैसे कि आप सभी का CAP ROUND 2 का प्रोविजनल अलॉटमेंट आ चुका है और दोस्तों I hope आप सभी को बेटर कॉलेज मिल चुका है। बस दोस्तों क्या हुआ, सी ई टी सेल ने सी ई टी सेल की जो वेबसाइट थी उसमें जो भी ग्लिच आया था इंस्ट्रक्शन में, उसके कारण सभी बच्चे पैनिक हो चुके थे। इसके कारण सबको लग रहा था कि हमें बेटरमेंट के लिए जाना, अ, सही है या नहीं है, क्या हमें बेटरमेंट के लिए जाने के लिए मिलेगा या नहीं मिलेगा। इन सभी चीज़ों को आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। तो जैसे कि दोस्तों अगर आपको फर्स्ट राउंड में कॉलेज अलॉट हुआ था और सेकंड में भी अलॉट हुआ, बट दोस्तों और भी आपको अच्छा मिलने की चांसेस है, तो डेफिनेटली आप थर्ड राउंड के लिए जा सकते हो, ऐसा कोई प्रॉब्लम नहीं है। और दोस्तों आपको लॉगिन में कुछ भी नहीं करना है। और दोस्तों अगर आपको अभी तक कोई भी कॉलेज नहीं अलॉट हुआ है तो आप भी डेफिनेटली CAP ROUND 3 के लिए एलिजिबल हो और आप CAP ROUND 3 का ऑप्शन फॉर्म फिलअप कर सकते हो। फिर दोस्तों जिसको कॉलेज मिला है, फर्स्ट राउंड में मिला था बट सेकंड CAP ROUND में नहीं मिला, वो भी CAP ROUND 3 के लिए जा सकते हो, उनको भी कोई प्रॉब्लम नहीं आएगा। फिर अगर दोस्तों आपको डायरेक्ट एडमिशन लेना है तो आपको ऐसे आपके लॉगिन में कुछ भी नहीं करना है, आपको सीधे इंस्टीट्यूट में जाना है, जो भी आपको कॉलेज अलॉट हुआ है उस कॉलेज में जाना है और आपको आपके पूरे, अ, डॉक्यूमेंट सबमिट करके, फीस सबमिट करके आपको वहाँ पे एडमिशन लेना है। और दोस्तों अब अगर आपको फर्स्ट टाइम कॉलेज अलॉट हुआ है तो आप भी बेटरमेंट के लिए जा सकते हो। CAP ROUND 2 में अगर आपको फर्स्ट टाइम कॉलेज अलॉट हुआ है तो आप बेटरमेंट के लिए जा सकते हो। मतलब दोस्तों आपको थाउजेंड रुपये पे भी करना पड़ेगा और आपको बेटरमेंट का ऑप्शन चूज़ करना है तो आप बेटरमेंट चूज़ करते हो। अगर आपको डायरेक्ट एडमिशन लेना है तो आप फ्रीज कर सकते हो। तो दोस्तों I hope आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। तो मिलते हैं इसी के साथ नेक्स्ट वीडियो में।